नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल फार्मा रिचार्ज में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं non steroidal anti inflammatory drug के बारे में, जिन्हें हम एनाल्जेसिक या पेन किलर के नाम से भी जानते हैं। तो आज हम जानेंगे ये कितने प्रकार की होती हैं और कैसे काम करती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि non steroidal anti inflammatory drug होती क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनके बारे में, तो इन्हें पेन किलर भी कहा जाता है। ये गैर स्टेरॉयडल ड्रग होती हैं, मतलब जो स्टेरॉयडल एडवर्स इफ़ेक्ट होता है, जो साइड इफ़ेक्ट होता है, वो इनसे नहीं होता है, इसीलिए इनको non steroidal anti inflammatory drug कहा जाता है। अगर हम इनका क्लासिफिकेशन करते हैं तो इनको दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहला ट्रेडिशनल या नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर होता है, दूसरा न्यूअर या सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर होता है। अब इनका अगर यूजेस की बात करते हैं तो इनको इन्फ्लामेशन, पेन मैनेजमेंट और फीवर, इसमें इसका इस्तेमाल होता है। जैसे कि आपको देख दिखाई दे रहा होगा इसमें inflammation, these a picture showing the inflammation and these are the showing pain, and ये पिक्चर जो है वो शो कर रही है फीवर को, जहाँ पर जो ये थर्मामीटर में टेम्परेचर है बॉडी के नॉर्मल टेम्परेचर से ज़्यादा है। अब इन्फ्लामेशन के बारे में हम जानेंगे कि इन्फ्लामेशन होता क्या है और ये कैसे होता है। तो पहले अगर हम बात करते हैं इसकी, तो inflammation is a physiological response to tissue damage. ये क्या होता है, एक तरीके का रिस्पॉन्स होता है जो टिश्यू डैमेज होने के बाद होता है। तो इसके कैसे कैसे पता करेंगे, तो पहला तो होता है वो पर्टिकुलर एरिया रेडनेस होगा due to increase amount of blood in congested tissue. क्या होता है, जो टिश्यू होते हैं वो ओवरलैप करते हैं वहाँ पर, जहाँ पे डैमेज होता है, जो कंजेस्टेड हो जाते हैं, जिस वजह से क्या होता है वहाँ पर ब्लड का अमाउंट बढ़ जाता है, इस वजह से वहाँ पर रेडनेस हो जाती है। दूसरा हीट, मतलब वहाँ पर गर्मी सी लगती है। क्यों होती है? The sensation cause by heat energy, वहाँ पर हीट एनर्जी की वजह से सेंसेशन कॉज होता है। अगला लक्षण जो आता है वो होता है स्वेलिंग का, लोकलाइज इनलार्जमेंट, मतलब उस पर्टिकुलर जगह में, लोकल एरिया मतलब जो होता है कि जहाँ पे चोट लगी होती है, जैसे मोच होती है हाथ में, पैर में या कहीं भी लगती है ना, तो एक पर्टिकुलर अगर जगह लगती है, जैसे मान के चलिए गेंद है, अगर उचक के अगर लग जाती है किसी को, तो जिस जगह गेंद लगती है वो एक पर्टिकुलर एरिया रेड हो जाता है, वहाँ चोट लगी, उस एरिया को लोकल एरिया कहा जाता है। तो वहाँ पर क्या होता है, सेल्स जो होती है ना वो एक दूसरे ओवरलैप कर जाती हैं, कंजस्टेड हो जाती हैं, तो वहाँ पर इनलार्जमेंट, उसका आकार बड़ा दिखाई देता है।
इसकी वजह से फिर क्या होता है, वहाँ पर पेन होता है। तो पेन क्या होता है, a sensation associated with actual और पोटेंशियल टिश्यू डैमेज। क्या होता है, वहाँ जो टिश्यू होते हैं जब वहाँ पर उनको चोट लगती है, जब वो डैमेज होते हैं, जिस वजह से क्या होता है, पेन फील होता है। अब बात करते हैं टाइप ऑफ इन्फ्लामेशन की। इन्फ्लामेशन कितने टाइप के होते हैं? तो ये दो टाइप के होते हैं। पहला होता है एक्यूट इन्फ्लामेशन। एक्यूट इन्फ्लामेशन मतलब होता है ये शॉर्ट ड्यूरेशन इन्फ्लामेशन, ये कुछ दिन या कुछ हफ्ते के लिए रहेगा और ठीक हो जाता है फिर। जैसे कि डेंटल पेन होता है, दांतों का प्रॉब्लम हो तो वहाँ पर कुछ दिन के लिए इन्फ्लामेशन होती है, फिर ठीक हो जाती है after taking by medicine. Skin scratches, जैसे कई होता है हम चलते हैं या गिर जाते हैं, स्किन स्क्रैचेस हो जाती है तो वहाँ पर इन्फ्लामेशन हो जाता है। बर्निंग का, जैसे छोटा मोटा अगर कहीं जल जाते हैं, धूप में जाते हैं तो बर्निंग में फील होती है, या कहीं हाथ पैर या कोहनी वगैरह कहीं अगर रगड़ जाती है, घिस जाती है तो वहाँ पर बर्निंग फील होती है। फिर इसके बाद इंसेक्ट बाइट, जैसे कोई कीड़ा वगैरह काट लेता है, चलते फिरते कहीं अगर जाते हैं तो कोई कीड़ा काट लेता है तो वहाँ पर इन्फ्लामेशन ही सूजन हो जाती है, वो कुछ दिन ही रहती है और फिर चली जाती है। तो ऐसे इन्फ्लामेशन को एक्यूट इन्फ्लामेशन कहते हैं जो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होती हैं। वहीं दूसरी होती है क्रोनिक इन्फ्लामेशन, ये लॉन्ग टर्म होती है, मतलब लॉन्ग ड्यूरेशन इन्फ्लामेशन। ये कुछ हफ्ते के लिए भी रहेगी, महीने भी हो सकते हैं, इवन ये कुछ सालों के लिए भी हो सकती है, जैसे अर्थराइटिस, ये लॉन्ग टर्म होती है, सालों भी रह सकती है। ये मैं दो टाइप के अर्थराइटिस की बात करते हैं, या तो ऑर्थो अर्थराइटिस होगा या रूमेटो अर्थराइटिस है। दूसरा ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस जो ब्रोंकिया होती है, मतलब जो लंग्स डिजीज़ होती है वहाँ पर सूजन आ जाती है, उसको ब्रोंकाइटिस कहते हैं। आइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन, I T A, ये जो I T I S है ना, इसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन। अर्थराइटिस में यही लिखा हुआ है, इसका मतलब होता है इन्फ्लामेशन। अब इन्फ्लामेशन होता कैसे है, क्यों होता है, वो ये रखा है इसका एक्शन। क्या हुआ है, बॉडी टिश्यू कहीं पर इंजरी या इन्फेक्शन हुआ, वहाँ पर क्या होता है, वो सेल डैमेज हो जाती हैं। अगर वो सेल जब डैमेज होती हैं तो वहाँ पर फास्फोलिपिड रिलीज होता है, वो ऑक्सीडाइज होगा और वो बनाता है आर्किडोनिक एसिड। जब ये आर्किडोनिक एसिड बनेगा वहाँ पर तो ये क्या करता है, कॉक्स वन, ये क्या होता है, ये साइटोप्रोटेक्टिव प्रोस्टाग्लैंडिन बनाएगा। लेकिन इसका एक ये भी रहता है कि जीआई साइटोप्रोटेक्शन करता है, मतलब गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल। ये क्या होता है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी नहीं होने देता, वहाँ पर प्रोटेक्शन देता है इस तरीके से आके। दूसरी साइड होती है कॉक्स टू, यहाँ पर अगर करेगा, ये तो इसने क्या किया, कॉक्स वन तो बॉडी के लिए हमारा जो खुद का ये सेल्फ प्रोटेक्शन कर लेता है, बचा लेता है। अब जो कुछ होता है वो यहाँ पर होता है कॉक्स टू पे। कॉक्स टू पे क्या होगा, यहाँ पर कॉक्स मतलब ये हमारा एक एंजाइम होता है, है ना। तो ये क्या करता है यहाँ पर, इंड्यूस्ड बाय इन्फ्लामेटरी स्टिमुलाई, ये क्या करता है, सबसे पहले ये बनाएगा यहाँ पर प्रो इन्फ्लामेटरी प्रोस्टाग्लैंडिन।
यहाँ पर जो बन जाता है, जिसके कारण यहाँ पर इन्फ्लामेशन हो जाएगी, पेन होगा और फिर फीवर फील होता है। अब ट्रीटमेंट क्या होगा इसका? ट्रेडिशनल इसके जो ट्रीटमेंट हैं वो दो टाइप के होते हैं, जैसा कि हम आपको बता चुके थे, ट्रेडिशनल और न्यूअल। जो न्यूअर है उसमें सेलेक्टिव ड्रग्स आती हैं और ट्रेडिशनल में नॉन सेलेक्टिव ड्रग्स आती हैं। नॉन सेलेक्टिव में क्या होती हैं, मेफेनामिक एसिड है, आइबुप्रोफेन है, इसके बाद में डाइक्लोफेनेक है। कुछ इस तरीके से है। बहुत ये फेमस ब्रांड है जो मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे कि मेफेनामिक एसिड में ये आता है, आइबुप्रोफेन में ये आता है और डाइक्लोफेनेक में ये आता है। मेजर प्रोडक्ट है। अब काम कैसे करेगी जो ट्रेडिशनल या नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर है? यहाँ नाम में ही लिखा है कॉक्स इनहिबिटर, ये कॉक्स को इनहिबिट करते हैं। इंजरी हुई, सेल डैमेज हुआ, फॉस्फोलिपिड ऑक्सीडाइज हुआ, आर्कियोनिक एसिड बनाया। इसने क्या किया, कॉक्स वन और कॉक्स टू दोनों को ब्लॉक कर दिया, दोनों चैनल को ब्लॉक कर दिया। अब जब ये दोनों चैनल ब्लॉक हो जाएंगे तो मतलब कि कॉक्स वन का भी काम डिस्टर्ब हो जाएगा। ये क्या करता था, हमारे जीआई को प्रोटेक्ट करता था, जीआई साइड इफेक्ट वगैरह नहीं होने देता था, ये प्रोटेक्ट करता था लेयर को। जो ये काम करता था उसको तो बाकी रोकना हुआ था। अब इसके रोकने से क्या हुआ, यहाँ पर जो साइटोप्रोटेक्टिव प्रोस्टाग्लैंडिन बनता था वो जो जीआई को प्रोटेक्ट करता था, यहाँ क्या हो गया, नो साइटोप्रोटेक्ट प्रोटेक्टिव प्रोस्टाग्लैंडिन। तो इसकी वजह से ना इसका फंक्शन भी डिस्टर्ब हो गया, जिसकी वजह से क्या हुआ, जीआई साइटोप्रोटेक्शन भी रुक गई। जब जीआई साइटोप्रोटेक्शन रुक जाएगी तो वहाँ उसका एक साइड इफेक्ट दिखाई देगा, वो होता है गैस्ट्रिक साइड इफेक्ट। अक्सर देखा होगा कोई डॉक्टर जब कोई पेन किलर देता है, कोई डॉक्टर अगर पेन किलर लिखता है उसके साथ में एक पीपीआई ज़रूर देता है, कहता है कि पीपीआई ले लेना, मतलब वही है पेंटाप्रोजोल है ना, जो इनहिबिटर होता है वो दे देते हैं ताकि इसका फंक्शन जब यहाँ से डिस्टर्ब हो जाता है तो वो अपना काम करे, इसीलिए पेन किलर के साथ पीपीआई देते हैं। अब काम यहाँ करना था इसको, इसने यहाँ काम किया, कैसे, कॉक्स टू को इनहिबिट कर दिया। अब जो प्रो इन्फ्लामेटरी प्रोस्टाग्लैंडिन फॉर्मेशन होती थी इसको ब्लॉक करने के बाद ये नहीं होगी। तो देखिए लिखा हुआ है no pro inflammatory prostaglandins in formation, sorry formation. जब ये फॉर्मेशन नहीं होगी तो उसके रिजल्ट में क्या होगा, इन्फ्लामेशन भी नहीं होगा, पेन भी नहीं होगा और फीवर भी नहीं होगा, मतलब इन चीज़ों से रिलीफ मिल जाएगा। हालांकि इसने काम अच्छा किया अपना पूरा, लेकिन इसने यहाँ भी गड़बड़ कर दिया। अब यहाँ पर चेंज करते हैं मेडिसिन को, तो यहाँ पर आ गया नीवर, मतलब सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर। इसमें आता है निमेसुलाइड, एसिक्लोफेनेक एंड मेलोक्सिकाम। ये क्या करता है, ये देखिए इंजरी हुआ, इन्फेक्शन हुआ, यहाँ पे इसने सेल डैमेज हुआ, फास्फोलिपिड ऑक्सीडेशन हुआ, इसके बाद में आर्किडोनिक एसिड बना। ये सारा प्रोसेस सेम है, ये तो रहेगा रहेगा। अब इसने क्या किया, सेलेक्टिव ने, क्योंकि ये सेलेक्टिव है, इसको मालूम है कहाँ पे काम करना है, क्योंकि ये सेलेक्टिव है, तो ये काम करेगा सिर्फ कॉक्स टू इनहिबिटर पे, है ना, चैनल पे। तो ये कॉक्स टू को इनहिबिट कर देगा। देखिए इधर इसने कुछ भी नहीं बोला, कुछ भी नहीं किया, ये जैसा था वैसा ही उसका फंक्शन बना रहा है, इसने इसके फंक्शन को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं किया। तो क्या है, कॉक्स वन में था, ठीक है ना, इसने क्या किया, साइटोप्रोटेक्टिव प्रोस्टाग्लैंडिन बनाया, इसने जीआई साइटोप्रोटेक्शन भी दिया, मतलब किसी भी तरीके का गैस्ट्रिक इरिटेशन नहीं होने दिया। अब यहाँ पर आइए, इसने क्या किया, इसको ब्लॉक कर दिया, कॉक्स टू को जैसे ही इसने इनहिबिट किया, सॉरी ब्लॉक किया, तो इंड्यूस्ड बाय इन्फ्लामेटरी स्टिमुलाई, इसके, इससे मिलके, तो यहाँ पर क्या हुआ, no pro inflammatory prostaglandin formation, किसी प्रकार का प्रो इन्फ्लामेटरी प्रोस्टाग्लैंडिन फॉर्मेशन नहीं हुआ, जिसकी वजह से क्या हुआ, फीवर भी नहीं हुआ, इन्फ्लामेशन नहीं हुआ और पेन भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। यहाँ पे इसने अपना काम पूरी तरीके से किया और साथ में ये भी ध्यान रखा कि इसका फंक्शन भी डिस्टर्ब ना हो। तो जब इसका फंक्शन डिस्टर्ब नहीं हुआ तो जीआई प्रोटेक्शन भी हुआ, मतलब इसके साथ, इस पेन किलर के साथ पीपीआई देने की ज़रूरत नहीं है। अब जो हम नॉन स्टेरॉयडल इन्फ्लामेटरी एजेंट जो देते हैं, मतलब जो हम एनाल्जेसिक दे रहे हैं, वो पेन में कैसे काम करती है, तो सबसे पहले हम जानेंगे पेन क्या होता है। A symptom of physical hurt of और डिसऑर्डर, ये क्या होता है, सिम्टम मतलब लक्षण होते हैं फिजिकल या चोट लगने से। लोकल स्वेलिंग, लोकल भी हमने आपको बताया एक पर्टिकुलर जगह पे वहाँ पर सूजन हो जाती है। Compresses sensory nerve ending, compress मतलब होता है वहाँ पे कंप्रेस हो जाना, दब जाना उस चीज़ को। सेंसरी मतलब होता है जैसे कि सेंस करना, और नर्व एंडिंग मतलब जो हमारी नर्व्स होती हैं जो मैसेज को लेके जाती हैं ब्रेन तक, बिल्कुल टिप अन वाली कोन, मतलब बिल्कुल से कॉर्नर, वो क्या होता है जो तंत्रिका तंत्र की बिल्कुल टिप पॉइंट होती है ना, वहाँ पर जाके वो असर करती है। अब कैसे करेगी यहाँ पर देखिए, टिश्यू डैमेज हुआ, अब क्या हुआ, इसने प्रो इन्फ्लामेटरी प्रोस्टाग्लैंडिन ये रिलीज हुआ, स्टिमुलेट किया किसको, नोसिसेप्टर्स को। नोसिसेप्टर्स को यहाँ पे वो हुआ। अब यहाँ पर इनका फंक्शन किसी भी तरीके का डिस्टर्ब नहीं है, कहीं से भी नहीं हुआ, सारा का खुला हुआ है। यहाँ पर इसने आगे यहाँ काम किया, इसने आके यहाँ अपना वो असर किया। तो यहाँ क्या हुआ, लोअर पेन यहाँ पर हुआ इसका। तो यहाँ पर क्या है, कैपेसिटी टू टॉलरेट पेन, जो पेन या दर्द सहने की जो क्षमता होती है उससे ज़्यादा हो जाता है ये दर्द, तो फिर क्या होता है, उसको पेशेंट को फील होता है पेन, तो यहाँ पर उसको दर्द महसूस होता है। अब यहाँ पर ये एनाल्जेसिक जो हम देते हैं तो कैसे काम करेगी, टिश्यू डैमेज हुआ, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या लिखा है, यहाँ पे एसिटामिनोफेन एक्ट here. अब इसने क्या किया, जो मेडिसिन थी हमने, जो non steroidal anti inflammatory drug दिया, उसने पूरा ब्लॉक कर दिया इसको उठा के। अब यहाँ क्या हुआ, जो हमारा प्रो इन्फ्लामेटरी प्रोस्टाग्लैंडिन बनता था यहाँ पर, जो रिलीज़ हुआ था यहाँ से, वो भी नहीं होने दिया। जो स्टिमुलेशन होता था नोसिसेप्टर्स का, उसको भी इसने यहाँ रोक दिया। नोसिसेप्टर भी रिलीज़ नहीं हुए यहाँ पे। जब ये बिल्कुल से यहाँ तक इसने पूरा डिस्टर्ब कर दिया, देखिए पूरा ब्लॉक कर दिया इसने उठा के। जब ये पूरा ब्लॉक हो गया तो ना तो ये एक्टिव रहा ना ये एक्टिव रहा, तो यहाँ किसी तरीके का कोई नहीं, तो क्या हुआ, इंक्रीज पेन, ठीक है ना, देयर होल्ड। अब जो पेन सहने की जो क्षमता होती है बढ़ जाती है, कैपेसिटी टू टॉलरेट पेन, इसकी कैपेसिटी को जब यहाँ पे बढ़ जाता है तो यहाँ पर पेन को फील नहीं होता। मतलब ओवरऑल इसका जो मैसेज होता है ऊपर जाने ही नहीं देता है किसी भी प्रकार का। जब यहाँ पर नहीं जाएगा तो फिर जब ब्रेन तक उसका सिग्नल नहीं पहुँचेगा तो उसको पेन फील नहीं हो पाता है। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो thank you for watching, please like share the video, subscribe my channel, leave the comments for any questions. हम आपके सवालों का जवाब देंगे, बस कमेंट्स बॉक्स में आप सवाल करिए।